नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका we R tech YouTube channel पर। आशा करता हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे आप सीएससी यानी कि ई डिस्ट्रिक्ट पोर्टल से किस प्रकार से अपना यहाँ पर niwas praman patra apply कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे चेंजेस आए थे, काफ़ी समय हो गया है। पहले यहाँ पर जो niwas praman patra था वो डायरेक्टली अप्लाई हो जाता था, लेकिन अब यहाँ पर ई के वाई सी के थ्रू यहाँ पर अप्लाई होता है। तो वीडियो में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, ताकि ऐसा ही शानदार इन्फॉर्मेशन वाले वीडियोज आपको समय से मिलते रहें और आप इनका लाभ लेते रहें। तो सबसे पहले आपको इस प्रकार से इस पोर्टल पर आना है, जिसकी यू आर एल है e district dot U P dot G O V dot in. इसी पोर्टल से आप अपना जन सेवा केंद्र यानी कि सी एस सी को लॉगिन कर सकते हैं। आपको यहाँ पर ई डिस्ट्रिक्ट लॉगिन दिखेगा, आप यहाँ पर आएंगे, फिर आपको C S C slash e district user पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम, पासवर्ड सब कुछ एंटर करना है। कैप्चा एंटर करके सबमिट करेंगे तो आपका इस प्रकार से पोर्टल लॉगिन हो जाएगा। अब आपको यहीं पर सारी आपकी सर्विसेज हैं वो यहाँ पर दिख जाएंगी, जिनका आपको यहाँ पर यूज़ करना है। हम प्रमाण पत्र वाले सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पर हमें दिखेगा जैसे कि यहाँ पर हर चीज़ है, जैसे कि यहाँ पर आय प्रमाण पत्र आपको अप्लाई करना है, या फिर इसके ऊपर आप देखेंगे जाति है, निवास है, हर तरीके का आपका प्रमाण पत्र यहीं से अप्लाई होता है। हम जैसे कि niwas praman patra apply करेंगे तो इस पर क्लिक करेंगे। अब देखेंगे यहाँ पर हमारा ई के वाई सी सत्यापन का पेज खुलकर आ गया है। यहाँ पर हमें अपने आधार कार्ड के ओ टी पी के थ्रू यहाँ पर ई के वाई सी करना होता है। आपके आधार कार्ड में नंबर लगा होगा तभी आप यहाँ पर ये सब काम कर पाएंगे। आपको यहाँ पर अपना कैप्चा एंटर करना है, आधार नंबर एंटर करना है और यहाँ पर टिक मार्क करेंगे और सबमिट के बटन पर क्लिक कर देंगे। अब आपके आधार से रजिस्टर्ड जो भी नंबर होगा उस पर ओ टी पी जाएगा, ओ टी पी सबमिट करेंगे तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर आवेदन पत्र खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे आपका नाम हिंदी और इंग्लिश में अपने आप ही आपके आधार कार्ड के हिसाब से ही शो करेगा, आप इसमें कोई भी बदलाव नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर आप पिता या पति या संरक्षक जिनका भी नाम यहाँ पर एंटर करना चाहते हैं उनका आप यहाँ पर दे देंगे। यहाँ पर आप अपनी माता जी का नाम लिख देंगे और इसके नीचे आपको अपना कंप्लीट जो वर्तमान एड्रेस है वो यहाँ पर देना होगा, ये मैंडेटरी है। तो आपके यहाँ पर अपना मकान नंबर एंटर करना है, यहाँ पर मोहल्ला या पोस्ट लिख देंगे। यहाँ पर आपका ज़िला अपने आप ही ले लेगा, तहसील, गांव और यहाँ पर थाना आपको सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर देखेंगे आधार कार्ड के हिसाब से ही उठा लेगा, तो आपको यहाँ पर कुछ भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर जन्म का स्थान लिख देंगे। इसके आगे बढ़ेंगे तो आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। निवास की अवधि आपको यहाँ पर देनी है, आप कब से इस स्थान पर रह रहे हैं जहाँ पर आप अपना जो niwas praman patra बनवा रहे हैं। अगर आप यहाँ पर कुछ सालों से रह रहे हैं तो उसका आप यहाँ पर डिटेल दे देंगे। प्रमाण पत्र क्यों बनवा रहे हैं वो यहाँ पर लिख देंगे। यहाँ पर आपने इससे पहले निवास प्रमाण पत्र जारी करवाया है या नहीं वो यहाँ पर बताएंगे और यहाँ पर आप हाँ है तो इसे ऐसे ही रहने देंगे। अब आपको यहाँ पर राशन कार्ड की संख्या अपने आप ही दिखेगी अगर आपका राशन कार्ड बना होगा, अगर नहीं बना होगा तो आपको नहीं दिखेगा। अब यहाँ पर अटैचमेंट में यहाँ पर काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम होती है। जैसे ही आपको यहाँ पर फोटो स्वप्रमाणित यहाँ पर ये सब अपलोड करना होता है, साथ में हमें यहाँ पर अपना आधार कार्ड भी अपलोड करना होगा। अगर आप आधार कार्ड से बना रहे हैं तो आधार कार्ड अपलोड करेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है, तो हमें यहाँ पर आधार कार्ड कैसे अपलोड करना है वो भी हम बताएंगे। अगर आप अपने आधार कार्ड वाली ही फ़ोटो यहाँ पर रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर टिक मार्क कर देंगे, तो आपको यहाँ पर फ़ोटो अपलोड जो करना है वो नहीं करना पड़ेगा।
तो सबसे पहले तो हम देखते हैं हमारा जो स्वप्रमाणित होगा वो किस प्रकार से हमें डाउनलोड करना है। हम फिर से इसी वेबसाइट पर आएंगे तो आपको यहाँ पर महत्वपूर्ण डाउनलोड्स में दिखेगा स्वप्रमाणित। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से स्वप्रमाणित घोषणा पत्र आपके सामने खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आप अपनी सारी डिटेल भरेंगे, जैसे आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, यहाँ पर आपकी जो भी आयु है वो भरेंगे, आपका व्यवसाय क्या है और आप कहाँ रहते हैं उसका एड्रेस भरेंगे। यहाँ पर आप स्थान में अपने गांव का नाम लिख सकते हैं या डिस्ट्रिक्ट का भी नाम लिख देंगे तो भी चलेगा। यहाँ पर आप डेट लिख देंगे, यहाँ पर आपके हस्ताक्षर होंगे और आपका यहाँ पर नाम लिखना होगा। इसे आप स्कैन करेंगे और यहाँ पर इसे अपलोड करेंगे। इसमें जो भी आपके अटैचमेंट अपलोड होंगे, इनका साइज आपका जो रहेगा फ़ोटो का रहेगा वो आप 20 के बी तक रखेंगे, बाकी का आपका 100 के बी तक होगा तो भी आप अपलोड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आधार कार्ड अपलोड करना था तो हमने यहाँ पर अन्य कर दिया। यहाँ पर आपको सेक्शन दिखेगा, इसमें आपको हिंदी में लिख देना है आधार कार्ड। इस प्रकार से हमने लिख दिया आधार कार्ड और यहाँ पर आपको चूज़ फाइल क्लिक करके और यहाँ पर अपलोड कर देना है। तो देखेंगे हमारा यहाँ पर आधार कार्ड भी अपलोड हो गया। अब यहाँ पर आप कैप्चा लिखेंगे और दर्ज करें पर क्लिक कर देंगे। आप देखेंगे इस प्रकार से हमारा यहाँ पर आवेदन पत्र सबमिट हो गया और हमारी जो यहाँ पर डिटेल है वो ड्राफ्ट पेज में यहाँ पर खुलकर आ गई। अगर आपको यहाँ पर कोई भी डिटेल चेंजेस करना है तो अभी आप यहाँ पर कर सकते हैं। ये आपका अभी जो पेंडिंग है अभी यहाँ पर सबमिट नहीं हुआ है, अभी आप यहाँ पर कुछ भी बदलाव करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर सब कुछ आपका सही है तो आपको यहाँ पर नीचे बढ़ाना है, यहाँ पर आपको दिखेगा दर्ज करें, आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर चेंजेस करना है तो यहाँ से आप संशोधन कर सकते हैं। अब आपके सामने जिस भी कंपनी के थ्रू आपका जनसेवा केंद्र चल रहा होगा उसकी कंपनी की वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। जैसे कि हमारा बयम टेक के थ्रू चल रहा है तो हमारा बयम टेक खुल गया। अगर आपका सीएससी से ई डिस्ट्रिक्ट पोर्टल चल रहा है तो आपकी सीएससी की वेबसाइट खुल के आ जाएगी। अब आप अपने पोर्टल पर लॉगिन करेंगे और वहाँ से इसका जो पेमेंट होता है वो पेमेंट कटवा देंगे। जैसे कि हम यहाँ पर अपना लॉगिन करके पेमेंट डिडक्ट करवा देंगे तो इस तरीके से आपको पेमेंट सक्सेसफुल का मैसेज दिखेगा। प्रोसीड करेंगे तो आपका यहाँ पर पावती पत्र यानी कि एक्नॉलेजमेंट स्लिप आपके यहाँ पर जनरेट हो जाएगी। इस स्लिप को आप निकाल कर अपने यहाँ पर कस्टमर को दे देंगे। यहाँ पर आपको आवेदन संख्या दिखेगी, आपकी पूरी डिटेल दिखेगी जो भी आपने यहाँ पर फिलअप की है। आवेदन संख्या से आप यहाँ पर एप्लीकेंट को दे देंगे तो बड़ी आसानी से अपनी डिटेल्स को ट्रैक कर सकता है कि उसका यहाँ पर आवेदन पत्र कहाँ पर पड़ा है, अभी पेंडिंग में है या अभी कंफर्म हो गया है, क्या प्रॉब्लम रही है अगर रिजेक्ट हुआ है तो। यहाँ पर कंप्लीट डिटेल आप यहाँ पर आवेदन पत्र के थ्रू आप भी देख सकते हैं, आपका कस्टमर भी देख सकता है। तो ये आप पावती पत्र जो है यानी कि एक्नॉलेजमेंट नंबर, ये आप अपने जो कस्टमर होते हैं उनको ज़रूर से दे दीजिएगा। और कुछ इस प्रकार से बड़ी आसानी से आप यहाँ पर अपना niwas praman patra जो कस्टमर का है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो ये कुछ तरीके थे अपडेटेड वाले। तो आशा करता हूँ आपको हमने जो भी कंप्लीट प्रोसेस बताया आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको फिर भी कोई समस्या आ रही है एप्लीकेशन फिलअप करने में तो उसके लिए आप comment बॉक्स में comment करिएगा, हम उसका जल्द से जल्द सोल्यूशन निकालेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही रहेगा, मिलते हैं फिर से किसी शानदार वीडियो के साथ। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।